फुटाला तालाब का विकास थीम पार्क के रूप में उभराने की जिम्मेदारी नागपुर सुधार प्रन्यास को दी गई है। नागपुर सुधार प्रन्यास ने 31 दिसंबर तक थीम पार्क शुरू करने का लक्ष्य रखा है। थीम पार्क के लिए आवश्यक मशीनें नागपुर पहुंच चुकी हैं और लगाने का कार्य भी शुरू हो गया है। वहीं चार नामचीन कलाकारों की आवाज़ की रिकॉर्डिंग भी शुरू हो चुकी है। गुलजार हिंदी में बोलेंगे, जबकि अमिताभ अंग्रेजी में और नाना पाटेकर Marathi में आवाज़ देंगे। इसी प्रकार ए आर रहमान का संगीत और आवाज़ भी जल्द सुनाई देगा। गुलजार की रिकॉर्डिंग का काम पूरा हो गया है, जबकि अमिताभ और नाना की आवाज़ की रिकॉर्डिंग भी जल्द होने जाने की उम्मीद है। नागपुर महानगर प्रदेश विकास प्राधिकरण के आयुक्त एवं नागपुर सुधार प्रन्यास के सभापति मनोज कुमार सूर्यवंशी ने बताया कि मेट्रो को थीम पार्क में लाइटिंग और साउंड का जिम्मा दिया गया है और दोनों ही काम गति से जारी है। कुल चौवन करोड़ की लागत से मशीनें लगाई जा रही है। ये नागपुर शहर का मुख्य आकर्षण बनने जा रहा है। सभी बड़े कलाकार नागपुर का इतिहास अलग-अलग भाषाओं में बताएंगे। पहले रहमान केवल म्यूजिक देने वाले थे, लेकिन अब उनकी आवाज़ भी डब की जाएगी ताकि लोगों को लगे कि म्यूजिक भी रहमान की ही है। हम पूरी उम्मीद कर रहे हैं कि 31 दिसंबर के दिन लोग इसका आनंद उठा पाएंगे। उन्होंने कहा कि कार्य में विलंब करने वालों को लाख लाख रुपए फाइन का प्रावधान किया गया है, जिससे कार्य अपने निर्धारित समय से जारी है। गैलरी, फूड प्लाजा, दर्शक दीर्घा और पार्किंग बनाने की जिम्मेदारी मेट्रो को दी गई है। मेट्रो लगभग 115 करोड़ की लागत से इस कार्य को कर रहा है। मेट्रो का कार्य भी निर्धारित गति से जारी रहने की जानकारी है। दोनों विभाग अपने अपने कार्यों को प्राथमिकता दे रही है और समय पर पूर्ण करने की दिशा में आगे बढ़ रही है।